दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज हम बात करेंगे HCS प्री का जो आपका रिजल्ट है वो कब तक आएगा। दूसरा है HCS प्री की जो कट ऑफ है क्या जा सकती है। तीसरा है HCS mains के प्रिपरेशन को लेकर बात करें, क्योंकि कट ऑफ की अगर हम बात करें तो इस पर मैंने वीडियो बहुत पहले बनाना था, इस पर नहीं बना पाया क्योंकि हरियाणा के छः सात जिलों में नेट बंद है बहुत दिन से, आज ही नेट चालू हुआ है। तो पहले रिजल्ट की बात करें, इससे पहले हम कट ऑफ की बात करेंगे। कट ऑफ की हम बात करें तो जो ऑफिशियल आंसर की आई थी उसके बाद मैंने आपसे पूछा था कि आपका स्कोर क्या बना है, एक पोल करवाया था जिसमें बच्चों ने अपना आंसर दिए हैं। इसमें 525 के आसपास बच्चों ने वोट डाले थे, जिसमें सबसे कम जो है वो 57 से 60 के आसपास है। ठीक है, कट ऑफ बताने से पहले एक और चीज़ मैं बता दूं आपको, जो आपकी पोस्ट है 121 पोस्ट है, पोस्ट बहुत कम है, और दूसरा 12 गुना हरियाणा में पास होते हैं। ठीक है, तो यही है कि 1300 के आसपास बच्चे कुछ पास होंगे। दूसरी चीज़ है जो अड़तीस हज़ार के आसपास बच्चों ने ये एग्ज़ाम दिया है, जो प्री का एग्ज़ाम है। लेकिन इसके साथ एक बात और है कि जो सीरियस कैंडिडेट हैं, ज़्यादातर यूपीएससी वाले जो बच्चे हैं इसमें बैठते हैं, सीरियस कैंडिडेट हैं, क्योंकि इसका लेवल आपने देख ही रखा है, जिन बच्चों ने एग्ज़ाम दिया होगा वो एग्ज़ाम नहीं छोड़ते भाई, वो एग्ज़ाम बिल्कुल भी डिले नहीं, मतलब कि एग्ज़ाम नहीं छोड़ते किसी भी तरह से। और एक और चीज़ है जो इस बार एग्ज़ाम है, मैंने उस दिन क्वेश्चन को लेके बात करी थी जो जिसमें पूछा गया था कि ऊपर वाले दोनों ठीक हैं, तीनों ठीक हैं, एक ठीक है, इसको लेकर बहुत ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज हुए हैं और कुछ लोगों को फ़ायदा भी इसमें हुआ है, उनको आसान लग रहा है पेपर, कुछ लोगों को टफ लगा, बहुत टफ लगा है पेपर। लेकिन सी सेट की अगर हम बात करें, सी सेट का जो पेपर है वो पिछली बार से आसान था। पिछली बार जो क्वेश्चन थे वो रिपीट हुए थे, जिन्होंने प्रीवियस ईयर पेपर देख लिए थे उनके लिए ठीक था, जिन्होंने नहीं देखे उनके लिए बहुत टफ पेपर था वो। तो सी सेट अगर किसी ने अच्छे से मैथ और रीजनिंग, मैंने बार बार ये चीज़ बोली थी, मैथ और रीजनिंग अगर अच्छे से कर रखी है तो थर्टी थ्री परसेंट उसने आराम से क्रॉस कर लिए होंगे। और जीएस पे अगर बेसिक अच्छे से कर रखा होगा तो उनको कोई ज़्यादा इसमें दिक्कत आने वाले है नहीं। देखिए मैं अपना प्रेडिक्शन इसमें बता दूंगा, इसके साथ साथ एक दो चीज़ें और बताऊंगा आपको, बिल्कुल ये गलत भी हो सकता है, ये मेरा खुद का प्रेडिक्शन है उस हिसाब से, और जो सीरियस कैंडिडेट हैं, ज़्यादातर तैयारी करने वाले बच्चे हैं यूपीएससी, उन्हीं हिसाब से जिनसे बात हुई है उसी हिसाब से मैंने ये बनाया है। तो इसमें यह है कि जर्नल की जो कट ऑफ है, आपकी जो संभावना है 57 से 59 के आसपास जाएगी। पिछली बार जो कट ऑफ गई थी, मैंने खुद का भी स्कोर आपको बताया था, मेरा 64 के आसपास था। तो लेकिन ऐसे लोगों से भी मेरी बात हुई थी जिनका 58 पे भी हुआ है। अब वो आंसर जो ऑब्जेक्शन डाले हुए थे, एक दो क्वेश्चन ठीक माना जाता है उस हिसाब से देख लेते हैं, ये 58 से 60 के आसपास बच्चों का हुआ था। ठीक है, तो इस बार जो है कट ऑफ कम जाएगी, थोड़ी सी वैकेंसी पिछली बार से ज़्यादा, पिछली बार 100 वैकेंसी थी। और दूसरा ये है कि पेपर पिछली बार से मुझे टफ लगा है। ठीक है, लेकिन इसके साथ एक और चीज़ कहूँगा आपको, जिन बच्चों का जर्नल में 55 है, 55 अगर आपका स्कोर बना है तो आपको मेंस की तैयारी अच्छे से करनी चाहिए। ठीक है, इसमें जो 57 से 59 मैंने बताया है, इसमें प्लस माइनस दो आगे पीछे आपके हो सकते हैं। ठीक है, ये मेरा खुद का प्रेडिक्शन है, गलत भी हो सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ईडब्ल्यूएस की अगर बात करें तो 54 से 56, ठीक है, उसी हिसाब से है बाकी सब। बीसीए की बात करें तो 53 से 55, इसकी कमी जाती है इससे कट ऑफ, ठीक है। और बीसीबी की बात करें तो ये 55 से 57 वही है, प्लस माइनस अपने हिसाब से लगा लेना, दो कम भी हो सकते हैं, दो ज़्यादा भी हो सकते हैं। और ये मैंने उसी हिसाब से बताया जैसे कि 57 से दो कम लगा करके 55 जिसका स्कोर बन रहा है, इसी हिसाब से आप इनमें भी देख लेना। जैसे यहाँ पर 51, यहाँ पर आपका 52, इन इनके आसपास अगर आपका स्कोर बन रहा है तो आपकी मेंस की तैयारी अच्छे से करनी चाहिए, क्योंकि आपको ये भी पता है कि मेंस की जो डेट दे रखी है तीस इकतीस मार्च है, ठीक है। तो ये आपका बहुत मतलब कि टाइम आपके पास है नहीं। एससी की बात करें तो एससी का है फोर्टी एट से फिफ्टी। अगर हम रिजल्ट की बात करें, रिजल्ट जो है आपका देखिए कल मंडे है, कल से लेकर के शनिवार तक आपका रिजल्ट कभी भी आ सकता है नेक्स्ट वीक में, ठीक है। नेक्स्ट वीक में आपका रिजल्ट कभी भी आ सकता है। बाकी डेट की अगर कोई इन्फॉर्मेशन हुई तो वो भी मैं आपके पास शेयर करूंगा, अभी तक डेट की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। लेकिन यह कि नेक्स्ट वीक में आपका कभी भी रिजल्ट आ सकता है, क्योंकि मेंस की इन्होंने डेट दे रखी है, टाइम आपके पास ज़्यादा है नहीं। अभी जो बच्चों ने, अगर आपका सिलेबस कंप्लीट है, तैयारी की अगर हम बात करें तो अगर आपका सिलेबस कंप्लीट है तो आपको आंसर राइटिंग करनी चाहिए, क्योंकि इसी में बच्चों को लिखने में दिक्कत होती है, वहाँ पर ज़्यादा आंसर राइटिंग करते नहीं है, सिलेबस आपका कंप्लीट हो। जिनका सिलेबस कंप्लीट नहीं है वो अपना सिलेबस जल्दी जल्दी कवर कर लें। ज़्यादा जो आपका सब्जेक्ट है, ऑप्शनल सब्जेक्ट है, उस पर ज़्यादा फोकस करें, ऑप्शनल सब्जेक्ट है उस पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। बाकी सब्जेक्ट के जो पेपर हैं, प्रीवियस ईयर पेपर, वो मैंने टेलीग्राम पे डाल रखे हैं, दोबारा पे दोबारा से मैं डाल दूंगा। टेलीग्राम का हमारे वही नाम है, quality guidance by Ranbir Singh, search करके भी आ आप जा सकते हो, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, ठीक है। बाकी अपनी तैयारी अच्छे से करो। इससे रिलेटेड और कोई डाउट है किसी तरह का, किसी बच्चे के मन में क्वेश्चन है किसी तरह का, तो उससे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, quality guidance by Ranbir Singh, वहीं पर आपको सारी की सारी PDF मिल जाएंगी प्रीवियस ईयर पेपर की मेंस की, ठीक है। बाकी मेंस की स्ट्रैटेजी को लेकर भी बात करेंगे, मैं जल्दी इस पर वीडियो बनाऊँ क्योंकि नेट अब अभी चालू हुआ, अभी आपको वीडियो जल्दी मिलनी शुरू हो जाएंगी। देखने और सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।